आज Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर अपने सभी गणित, रसायन विज्ञान, भौतिक विज्ञान और जीव विज्ञान के डाउट्स का करो सफाया। बस प्रश्न की फोटो खींचो, एक ही प्रश्न को क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। अभी डाउनलोड करें।
हेलो दोस्तों, आइए देखते हैं एक प्रश्न। दीर्घवृत्त एक्स स्क्वायर प्लस चार वाई स्क्वायर बराबर सोलह का क्षेत्रफल निकालें। तो कैसे करेंगे? पहले इसको हम मानक समीकरण में बदल लेते हैं। एक्स स्क्वायर प्लस चार वाई स्क्वायर बराबर सोलह, ठीक है। तो मानक समीकरण में बदलने के लिए हम यहाँ पर क्या करेंगे, सोलह से भाग दे देंगे। तो जब सोलह से भाग देंगे तो ये क्या हो जाएगा, एक्स स्क्वायर बटे में सोलह प्लस वाई स्क्वायर बटे में क्या हो जाएगा, चार चौक सोलह यानी कि चार बराबर सोलह बटे सोलह यानी कि एक। और अब ये मानक रूप में है तो इसकी तुलना हम किससे कर देंगे, मानक रूप से एक्स स्क्वायर बटे में A square plus Y square बटे में बी स्क्वायर बराबर एक से तुलना। और जब इससे तुलना होगी तो बताइए ए स्क्वायर किसके बराबर आ जाएगा, सोलह के, और बी स्क्वायर किसके बराबर आएगा, चार के, ठीक है। यानी ए बराबर तो हो जाएगा चार और बी बराबर कितना हो जाएगा, दो। इसका मतलब ए का मान ज़्यादा है बी से। तो जब ए का मान बी से ज़्यादा होता है तो इसका मतलब इसका दीर्घ अक्ष जो होगा वो एक्स अक्ष के अनुदिश होगा और जो इसका लघु अक्ष होगा वो वाई अक्ष के अनुदिश होगा। ये आपका एक्स अक्ष है और ये आपका वाई अक्ष है और इसका केंद्र कहाँ पर होगा, मूल बिंदु पर होगा। और ये कौन सा दीर्घवृत्त बनेगा, ये कुछ इस प्रकार से बनेगा, देखिए ये वाला, ठीक है। ये मैंने आपको दिखा दिया। इसको मैं ठीक से बना देता हूँ क्योंकि इसका जो केंद्र है वो मूल बिंदु पर है, तो ये इसका केंद्र ठीक बीचों बीच में आना चाहिए मूल बिंदु पर। तो ये हो गया, ठीक है, या ये हो गया। अब इसके बाद हम यहाँ पर क्या, इसके बिंदु निकालने पड़ेंगे हमें कि ये एक्स अक्ष को किस बिंदु पर काट रहा है और वाई अक्ष को किस बिंदु पर काट रहा है। अब देखिए जो एक्स अक्ष पर कटा अंतःखंड है वो कहाँ से कहाँ तक है, यहाँ से लेके यहाँ तक है, ठीक है। और वाई अक्ष पर जो अंतःखंड कट रहा है वो कहाँ से कहाँ तक है, यहाँ से लेके यहाँ तक है ये, ठीक है। तो ये तो है आपका ए और ये क्या है आपका बी, और ए बराबर कितना है, ए बराबर है आपका चार और बी बराबर कितना है दो, यानी कि ये वाला जो बिंदु होगा ये तो आपका बिंदु हो जाएगा चार कॉमा ज़ीरो, और जो ये वाला बिंदु होगा वो कौन सा होगा, ये आपका हो जाएगा ज़ीरो कॉमा दो, ठीक है। अब देखिए अब हम क्या करेंगे कि इस एक भाग का क्षेत्रफल निकालेंगे यहाँ तक का, इस भाग का, ठीक है।
इस भाग का क्षेत्रफल निकाल करके और हम क्या करेंगे, चार से गुणा कर देंगे। ठीक है, किससे गुणा कर देंगे, चार से, क्योंकि चार भाग है ना ऐसे, जैसा ये वाला भाग है वैसी ये है, वैसी ये है और वैसी ये है, तो हम क्या करेंगे, चार से भाग कर देंगे, ओ सॉरी गुणा कर देंगे। और हमारे पास समाकलन का सूत्र क्या होता है, y dx, जिससे हम क्षेत्रफल निकालते हैं, और इसकी लिमिट होती है a से लेके b तक। और ये जो लिमिट है ये किसकी आती है, x की आती है, क्योंकि हम x अक्ष के सापेक्ष समाकलन करते हैं। तो यहाँ पर मूल बिंदु इसका केंद्र है, तो इसलिए यहाँ तो इसका केंद्र है। ठीक है, तो इसकी लिमिट कहाँ से शुरू होगी, जीरो से शुरू होगी और कहाँ तक जाएगी, चार तक जाएगी। और समाकलन y, और y का मान क्या है, जो दीर्घवृत्त का y है वो। ठीक है, तो दीर्घवृत्त के y को हम निकाल लेते हैं। हमें समीकरण दिया है दीर्घवृत्त का एक्स स्क्वायर प्लस चार वाई स्क्वायर बराबर सोलह। तो यहाँ से चार वाई स्क्वायर बराबर क्या हो जाएगा, सोलह माइनस एक्स स्क्वायर। तो वाई स्क्वायर बराबर क्या हो जाएगा, सोलह माइनस एक्स स्क्वायर बटे में चार। ठीक, तब y बराबर क्या होगा, अंडर रूट के अंदर सोलह माइनस एक्स स्क्वायर और बटे में चार का वर्गमूल दो आ जाएगा। ठीक है, तो हमारा अभीष्ट क्षेत्रफल क्या होगा, अभीष्ट क्षेत्रफल, क्योंकि हमें पूरे दीर्घवृत्त का क्षेत्रफल निकालना है, इसको हम मान लेते हैं कि ये ए है, तो चार से तो हम गुणा करेंगे और समाकलन क्या होगा, y dx, y का मान हमने क्या निकाला है, अंडर रूट के अंदर सोलह माइनस एक्स स्क्वायर, ठीक है, और बटे में दो dx। और लिमिट कहाँ से कहाँ तक है इसकी बताइए, लिमिट इसकी लगेगी क्योंकि x की लिमिट हम ले रहे हैं तो ये ज़ीरो से शुरू हो रहा है और चार तक जा रहा है, तो ये कहाँ से कहाँ तक आ जाएगा, ज़ीरो से लेके चार तक। ठीक है, तो ये कितना हो जाएगा, चार गुणा में एक बटा दो बाहर आ जाएगा क्योंकि वो कांस्टेंट है, और समाकलन क्या हो जाएगा, अंडर रूट के अंदर सोलह को मैं क्या लिख सकता हूँ, चार का square minus x square d x. ठीक है, तो ये क्या होगा, दो एकम दो और दो दूनी चार। अब ये वाला जो सूत्र बना है ये कौन सा सूत्र बना है, ये हमारा एक मानक सूत्र बना है अंडर रूट के अंदर a square minus x square d x वाला। ठीक है, तो ये किसके बराबर होता है, ये मैं आपको बता देता हूँ, ये आपका ए का मान हो जाएगा और यहाँ से जो हमारा ये सूत्र बना है ये बना है समाकलन अंडर रूट के अंदर a square minus x square d x, जो कि बराबर होता है एक बटा दो एक्स अंडर रूट के अंदर a square minus x square plus a square sine inverse x बटे में ए। ठीक है, ये होता है पूरा सूत्र। तो जब हम यहाँ पर लगाएंगे तो हमारा जो क्षेत्रफल है ए वो किसके बराबर हो जाएगा, वो आ जाएगा एक तो दो और ये हो जाएगा फिर आपका एक बटा दो, ठीक है? और क्या होगा? X और अंडर रूट के अंदर a square minus x square यानी सोलह minus x square plus a square. A square की जगह पे क्या है? चार का वर्ग यानी कि सोलह साइन इनवर्स एक्स और बटे में ए ए की जगह पे क्या है? चार। और इसकी लिमिट कहाँ से कहाँ तक आ जाएगी? बताइए, ज़ीरो से लेके चार तक। तो ये लिमिट आ जाएगी ज़ीरो से लेके चार तक, ब्रैकेट बंद। ठीक है, अब दो की जब अंदर गुणा करेंगे तो एक बटा दो तो हट ही जाएगा, कट जाएगा क्योंकि दो से दो। तो अब लिमिट रख देते हैं, जो चार लिमिट है तो चार रखेंगे, चार अंडर रूट के अंदर ही हो जाएगा सोलह माइनस का सोलह और प्लस सोलह साइन इनवर्स क्या हो जाएगा, चार बटे में चार। ठीक है, एक तो ये आ जाएगा, इसको ऐसे बंद कर देते हैं ब्रैकेट के अंदर, और माइनस फिर क्या आ जाएगा, जब ज़ीरो रखेंगे तो ये वाला तो पूरा ज़ीरो हो जाएगा और प्लस ये कितना हो जाएगा, सोलह साइन इनवर्स ज़ीरो हो जाएगा। ठीक है, और ये ब्रैकेट बंद और ये यहाँ से ये बंद, तो ये हमारा कितना आ जाएगा, ये हमारा आ जाएगा चार गुणा में ज़ीरो प्लस सोलह साइन इनवर्स कितना हो जाएगा, चार बटे चार यानी कि एक माइनस ज़ीरो की हो जाएगा और ये हो जाएगा सोलह, ठीक है, प्लस माइनस माइनस सोलह और साइन इनवर्स ज़ीरो को हम क्या लिख सकते हैं, साइन ज़ीरो लिख सकते हैं। ठीक है, तो ये बराबर होगा आपका ज़ीरो प्लस सोलह साइन इनवर्स, देखिए एक जो है साइन में किसका मान होता है, साइन पाई बटे दो का मान, माइनस ये कितना हो जाएगा ज़ीरो और माइनस ये हो जाएगा ज़ीरो, क्योंकि साइन इनवर्स से साइन हट जाएगा तो सिर्फ ज़ीरो रह जाएगा, ज़ीरो की सोलह में गुणा होगी वो ज़ीरो हो जाएगा। अब ये किसके बराबर होगा, सोलह sine inverse sine pi by two, ठीक है, तो साइन से साइन हट जाएगा तो सिर्फ क्या बचेगा बताइए, यहाँ से सिर्फ आपका ये रह जाएगा गुणा में पाई बटे दो। ठीक है, अब दो से सोलह कट जाएगा, दो अट्ठे सोलह यानी कि कितना हो जाएगा, आठ पाई हो जाएगा। तो ये आपके आई क्षेत्रफल ए का मान आ गया। ठीक है, इस तरह से हल करके बता देंगे। और इसका मात्रक क्या होगा, वर्ग इकाई। ठीक है, ये आपका उत्तर हो जाएगा।
कक्षा छठी से बारहवीं से लेकर NEET I I T JEE वो एडवांस के लेवल तक एक करोड़ से ज्यादा छात्रों का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp करें अपने सारे डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।